हेलो गाइस, कैसे हैं? नए साल का पहला दिन है, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपका साल बहुत अच्छा बीते, आप हेल्दी रहें, अपनी लाइफ में तरक्की करें, एरिया आपके लाइफ के हर एरियाज़ में ग्रोथ हो, मेरी दुआएँ हैं। और इसी दुआ के साथ मैं शुरू करती हूँ आज की रीडिंग। यस, आपके पर्सन की क्या करंट एनर्जी है, चलिए देखते हैं। अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या सोलमेट जर्नी में हैं या जो भी आएगा मैं बताऊंगी। अगर आप किसी कार्मिक से डील कर रहे हैं या फॉल्स ट्विन फ्लेम से डील कर रहे हैं, जो भी एनर्जी आएगी मुझे नहीं पता कि आर्कएंजल माइकल क्या बताना चाहते हैं आपको। ओके आर्कएंजल माइकल प्लीज़ बताइए मेरे व्यूवर्स के जो पर्सन है उनकी क्या एनर्जी है नए साल में आज। Pay attention to the sign. Okay, work on your connection. और क्या आता है? सेल्फ रिस्पेक्ट। हम्म, ये क्यों आए हैं हम ये भी पता करेंगे, एग्जैक्ट ये क्यों आए हैं। Okay, fears of coming together. Okay, तो यहाँ पे कलेक्टिव एनर्जीज आती हैं, यहाँ पे जनरल रीडिंग होती है गाइस, किसी से रेजोनेट करेगी किसी से नहीं करेगी, तो keep an open mind, guidance ले लीजिए आप, है ना। ओके, तो गाइस यहाँ पे है रिलीज योर पास्ट। ओके, बहुत अच्छी एनर्जी है। टाइम फॉर एक्शन, तो यहाँ पर है बॉटम ऑफ द डेक है time for action, look beyond illusion. Okay, तो हम इनको जस्टिफाई कर लेते हैं। आर्कएंजल माइकल प्लीज़ इन कार्ड्स को जस्टिफाई कीजिए, क्यों आए हैं ये। Pay attention to the sign, pay attention to the sign क्यों आया है archangel Michael. Pay attention to the sign क्यों आया है। Okay, work on your connection क्यों आया archangel Michael. Okay, self respect क्यों आया है। सेल्फ रिस्पेक्ट क्यों आया है। Okay, fears of fears of coming together क्यों आया है। हम्म, release your past, एंड ये भी आ रहा है। ओके, तो the world and queen of wands, two of swords. यहाँ पर अगर मैं एनर्जी बताऊँ, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius and Taurus, Virgo, Capricorn. Taurus नहीं है, सॉरी, uh, ये है एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाइन। ओके, तो Aquarius and Aries, Leo, Sagittarius, Aquarius है यहाँ पर एंड लियो है एंड स्कॉर्पियो भी है, यस, एंड एरीज भी है। Okay, bottom of the deck है यहाँ पर six of pentacle and king of pentacles, यानी कि टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। ओके, तो एनर्जी भी यहाँ पर मैं निकालती हूँ, एक स्पेशल रीडिंग हम करते हैं, एनर्जीज भी मैं निकालती हूँ हर कार्ड्स के लिए। Pay attention to the sign and queen of wands के लिए क्या एनर्जी है, आर्कएंजल माइकल क्या एनर्जी है, क्या एनर्जी है प्लीज़ बताइए। ओके, आ गया। यस, कम्युनिटी, हम्म, म्यूचुअल एनर्जीज है यहाँ पर आपकी और आपके पर्सन की। वर्क ऑन कनेक्शन में क्या है? ओके, कॉर्नोकॉपिया, सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए कौन सी एनर्जी आती है? सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, कौन सी एनर्जी आती है देखते हैं। Okay, self respect, anxiety, fears of coming together के लिए क्या आता है देखते हैं। Nice, sun, wow, release your past के लिए क्या आता है देखते हैं। एक second guys. Okay, release your past के लिए क्या आता है देखते हैं। रिलीज योर पास्ट के लिए आता है पेशेंस। ओके, तो यहाँ पर मैं रख देती हूँ उस कार्ड को, दिख रहा होगा आपको। ओके, बॉटम ऑफ द डेक है, ये ना नहीं आएंगी। तो आप गाइज ट्विन फ्लेम कनेक्शन में आपके पर्सन जो है आपके ट्विन हो सकते हैं या आपके हर लेवल ऑफ सोलमेट कनेक्शन में हो सकते हैं। अटैचमेंट आपके पर्सन को यहाँ पर है। आपके लिए क्या है कि इस कनेक्शन में विक्ट्री तभी मिलेगी जब आप अपने partner आपसे ये एक तरह से ये मैसेज देना चाह रहे हैं, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को रखिए, सेल्फ लव में आइए, सेल्फ रिस्पेक्ट रखिए, तभी विक्ट्री मिलेगी इस कनेक्शन में। अदरवाइज आप एंजाइटी के शिकार रहेंगे। आपके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं, आप अपने पर्सन को कॉल मैसेज करते हैं या उनका वेट करते हैं या उनको कर्ज करते हैं या उन पर डाउट करते हैं या उनके लिए सोचते रहते हैं, तो आपके पर्सन ये कह रहे हैं ये जर्नी क्या है, इनडायरेक्ट वे में आपको मैसेज डायरेक्ट यहाँ पर देना चाह रहे हैं कि आप अपनी सेल्फ वर्थ को समझो, तभी इस कनेक्शन में विक्ट्री मिलेगी, तभी मैं आपके पास आऊँगा या आऊँगी, वरना ये एंजाइटी आपको क्या करेगी, दूर कर देगी, डिले कर देगी इस जर्नी से। ठीक है, इस कनेक्शन को पास में आने के बजाय आप ये कनेक्शन जो है आप इस कनेक्शन से दूर जा रहे हो, मतलब एक तरह से अगर मैं बोलूँ तो जो हमारे बीच में रिलेशन है, जो ये सोल का कनेक्शन है, जो हम एक दूसरे के लिए अनकंडीशनल प्यार करते हैं, तो हमें एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट रखनी बहुत ज़रूरी है। मैं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट रखता हूँ, रखती हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर वो एनर्जी डिस्टॉर्टेड है कि आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं रखते हो, तभी मैं आपसे रन कर रहा हूँ। आप अपनी रिस्पेक्ट रखिए, अपनी चीज़ों को समझिए, अपने सेल्फ वर्थ को समझो, अपनी सेल्फ लव में आओ, ठीक है। अगर मैं आपको कॉल मैसेज नहीं करता हूँ या आपसे बातचीत नहीं हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपसे प्यार नहीं करता हूँ, ठीक है। और कहीं ना कहीं इसी एनर्जी की वजह से मैं स्टक भी हूँ, क्योंकि आप अगर कंफ्यूजन में आ रहे हो गाइस तो आपके पर्सन भी कंफ्यूज होंगे, इस कनेक्शन को लेके स्टक हो जाएँगे, त्रिशंकु की तरह लटकते रहेंगे, ना वो दिल से सोच पा रहे हैं ना दिमाग से सोच पाएँगे, है ना। तो ये एनर्जी है। अगर आप इस एनर्जी में हैं मेरे व्यूअर्स और इस स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, तो वो आपके पर्सन जो हैं वो इस कनेक्शन को एक्सेप्ट करने से डरेंगे। कहीं ना कहीं आपके अंदर भी वो चीज़ें आप देखो आसपास, आप क्या फैमिली से आपको डर है या अपने आप से डर है कि मैं अगर इसके साथ जाती हूँ तो फलाना क्या कहेगा, ये क्या कहेगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, वो मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मेरे फैमिली मेम्बर मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। कहीं ना कहीं आपको, आप एक्सेप्टेंस में नहीं आ रहे हैं, हैं तो आपके पर्सन भी स्टक हैं, ठीक है। यहाँ पर आपके जो पर्सन है वर्क ऑन your connection, ये भी यहाँ पर है कि अपने जो कनेक्शन में, अपन मेरे साथ जो आपका कनेक्शन है उस पर आपको सोचना है, समझना है, आपको एक दूसरे के पर्सपेक्टिव को जानना है, समझना है। वो भी सोच रहे हैं पास्ट में आपके साथ क्या आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, क्या परेशानियां हुई थी, जो भी हुई थी, काफ़ी उदास यहाँ पर आपके पर्सन लग रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि आ, कि आप प्यार करते हो, लेकिन कहीं ना कहीं पास्ट को लेकर वो परेशान हैं कि आपके बीच में जो भी चीज़ें हुई हैं दोबारा ना हो, इसीलिए यहाँ पर कार्ड आया है रिलीज योर पास्ट, ठीक है। तो आपके पर्सन के लिए एंजल्स यूनिवर्स ये कह रहे हैं कि वो अपने पास्ट को, आप अपने पास्ट को रिलीज करो। मैंने बोला ना कि म्यूचुअल एनर्जी यहाँ पर आई है, आपसे कनेक्टेड है सारा ये जो आपके पर्सन नहीं कर पा रहे हैं वो आपसे कहना चाह रहे हैं कि रिलीज योर पास्ट. अगर हमारे बीच में कुछ भी बातें हुई हैं, आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं और मैं इस बात में सोच रहा हूँ, परेशान हूँ, कहीं ना कहीं आप उस पास्ट को होल्ड करके बैठे हो, आप इस कनेक्शन पर वर्क नहीं कर रहे हो, कि आप अपने इश्यूज़ को हील नहीं कर पा रहे हो, कि आप कैसे मिरर कर रहे हैं, आपके पर्सन आपसे कैसे मिरर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको देखनी है यहाँ पर, अपनी अपने इश्यूज़ को, अपने चीज़ों को हील करो तो आपके पर्सन के अंदर भी वो चीज़ें ऑटोमेटिकली हील हो जाएंगी, तभी आपको विक्ट्री मिलेगी। आप अपनी सेल्फ वर्थ को समझो, अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट रखो, और आपको गाइज यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में आना है। आपके पर्सन भी यही कहना चाह रहे हैं कि messages हैं आपके पर्सन की तरफ से आज न्यू ईयर पर कि एक जो यूनिवर्स ने हमें ये कनेक्शन दिया है, इस जर्नी में डाला है, हम दोनों एक ही हैं और आपको इस क्वीन ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में आना है। एक आ, ऐसी पर्सनैलिटी बनना है, अपनी चारों तरफ अपनी लाइफ के हर एरिया में आपको ग्रोथ करनी है, अपनी सोच को इन्हेंस करना है, अपनी चीज़ों को, अपनी स्किल्स को इन्हेंस करना है, अपनी अपनी ग्रोथ में आगे बढ़ना है, अपनी स्किल्स को डेवलप करना है और आगे बढ़ना है और विजडम के साथ आगे बढ़ना है। आपको अपनी, अपना भी ख्याल रखना है, आपको दूसरों का भी ख्याल रखना है। आपके आसपास के लोग जो हैं उनसे भी आप उनको let go करके आपको आगे बढ़ना है। अगर आपके अंदर ये क्वालिटीज़ आ जाएंगी तो फिर यहाँ पर ये विक्ट्री है। विक्ट्री यानी सिक्स ऑफ वॉन्ड यहाँ पर बीच में है, तो ये ही बता रहा है कार्ड, ये एनर्जी ये बता रही है कि आपकी विक्ट्री लिखी हुई है, बशर्ते कि आप एंजाइटी में ना आए, अपने सेल्फ वर्थ को समझें। ठीक है, मेरे पर्सन ने ऐसा बोला, ऐसा किया, वैसा किया, ना सोच के आप अपनी वर्थ को समझें, क्योंकि आपके पर्सन की यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। मैंने बोला अगर आपको नाइन सिक्स सिक्स नाइन ये सब कुछ अब दिख रहा है और छः सात महीने आपको हो गए हैं या एक साल हो गया है, तो आपके पर्सन की अवेकनिंग स्टार्ट है और वो चीज़ें जो चल रही हैं उसमें आपको उनके, आपके पर्सन को एनजाइटी भी यहाँ पर फील हो सकती है, क्योंकि आपके पास की चीज़ें उनको याद आ रही हैं कि इस कनेक्ट आप, क्योंकि आपको आपकी मिसिंग, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, रिग्रेट भी हो रहा है उनको, गिल्ट में भी हैं कि आपके साथ पास्ट में क्या किया, जो भी किया, लेकिन आपके पास आने से डर रहे हैं, फियर्स ऑफ कमिंग टुगेदर, क्योंकि कहीं ना कहीं आप स्टक हैं और आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं स्टक हैं। ओके, द सन है इसके नीचे, फियर्स ऑफ टुगेदर। द सन का मतलब ये है यहाँ पर नए साल में एनर्जीज की आप बात कर रही हूँ कि इस कनेक्शन में आपको भी पूरी तरह से क्लैरिटी मिलेगी। आप इसके कॉन्सेप्ट को पहले समझिए इस जर्नी के। जब ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा तो आपको क्लैरिटी मिलनी ही मिलनी है। सन यानी कि जब अंधेरा हटेगा तो सूरज निकलेगा, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, आपको क्लियर हो जाएंगी, आपके पर्सन को ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएंगी। पेशेंस रखना है गाइस, यूनिवर्स की आपके लिए एक मैसेज है, आपको इस जर्नी में पेशेंस रखकर चलना है। पेशेंस रखेंगे तो ही आपकी जर्नी कंप्लीट होगी। तो patience is key to success. तो पेशेंस रखना, धैर्य रखना बहुत बड़ी कुंजी है सफलता की। आपको धैर्य रखना ही पड़ेगा, आपको श्रद्धा रखनी ही पड़ेगी, फेथ रखना ही पड़ेगा यूनिवर्स पर। यूनिवर्स की ये मैसेज है आपके लिए। आपके पर्सन आपको equal equal give equally give and take देना चाहते हैं, आपको हेल्प करना चाहते हैं हर तरह से, आपको सपोर्ट करना चाहते हैं मोरली, इकोनॉमिकली एंड मेंटली आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, ठीक है। आपके पर्सन आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं वो भी कंफ्यूज हैं अभी, क्योंकि आप कंफ्यूज हो कहीं ना कहीं। कम्युनिटी को आपको pay attention sorry pay attention to the signs क्यों आया यहाँ पर? आप जो हो एक्सपेक्टेशंस बहुत रख रहे हो अपने partner से, तो ये एंजल्स का ये मैसेज है, यूनिवर्स का मैसेज पहले ही आ गया कि साइन पर अटेंशन दी, साइन को देखो। एंजल्स आपको, डिवाइन आपको क्या साइन दे रहे हैं, आपको क्या करना है। आप बहुत ब्यूटीफुल हो, आपका, आप बहुत सॉफ्ट हार्टेड हो, आप बहुत ही अच्छे दिल के इंसान हो, आप इस जर्नी में हो, है ना। आप किसी का बुरा नहीं चाहते हो, बट एक्सपेक्टेशंस, उम्मीद नहीं लगानी है इस जर्नी में, क्योंकि आपको इस कम्युनिटी को सर्व करना है, ठीक है। और आपको जब अपनी वर्थ को समझेंगे तो आप तभी तो इस कार्य में आगे बढ़ोगे, तभी तो आप समझोगे, है ना। अनकंडीशनली आप अपने लाइफ में जो भी आप करोगे, एक्सेप्टेंस में आओगे, एक्सेप्टेंस के मोड पर जब आप आते हो तो आपको सब ये सब चीज़ें एक इजी इजी वे में मिलने लगती हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन यानी कि जब आप सोचोगे वही आपकी लाइफ में होगा। इसीलिए कम्युनिटी यानी कि जो भी आपका आसपास का, जो भी कम्युनिटी में आप रहते हैं, जिस समाज में आप रहते हैं, वहाँ पर आपको क्या करना है, सोल पर्पस करना है, अपनी कम्युनिटी को सर्व करना है। तो यहाँ पर यही एंजल्स कह रहे हैं कि अगर हम आपको कहना चाह रहे हैं अपना सोल पर्पस करो, सोल पर्पस करो। आप एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेशंस किससे लगा रहे हो, अपने partner से। तो वो यही कहना चाह रहे हैं कि अपने साइन एंड सिम्टम्स जो भी हैं, सिंक्रोनिसिटीज़ जो भी हैं, जो हम आपको दिखाना चाहते हैं, जो आपको बताना चाहते हैं, उस पर आप ध्यान दीजिए और अपने सोल पर्पस की तरफ आगे बढ़ो, अपनी ग्रोथ में आगे बढ़ो, अपने इनर वर्क इनर वर्क में अच्छे से करो ताकि आपकी हीलिंग हो। ठीक है, ठीक है। मेडिटेशन आप करते हो लेकिन हीलिंग होना बहुत ज़रूरी है। आपकी एक एक सेल, एक एक डीएनए, जो भी आपका डीएनए है उसको क्या करना है, क्या करना है, एक्टिवेट करना है उसको, डीएनए को अपने जो भी आपका पुराना डीएनए उसको डिसॉल्व करके जो आपका दिव्य डीएनए है, है ना, उसको एक्टिवेट करना है। तो वो कैसे करेंगे, जब आपके सोल पर से वो परत हटेगी, वो जो भी लेयर्स हैं वो हटेंगी, तभी तो आप अपनी डिविनिटी में आओगे, तभी तो आप अपने असली स्वरूप में आओगे, है ना। तो एंजल्स यही कह रहे हैं कि अपने असली वर्थ को समझो, pay attention to the signs, क्योंकि जो भी हम साइन एंड सिम्टम्स आपको जो भी आते हैं, जो भी आपके सामने आते हैं, उस पर आप ध्यान ना देके दिमाग की सुनते, दिमाग की ना सुन के अपने दिल की सुनो और इन चीज़ों पर ध्यान दीजिए। तभी आपके partner ये बोल रहे हैं कि ये विक्ट्री होगी, इस कनेक्शन में, इस जर्नी को आप कंप्लीट कर पाओगे।
और ये बोल रहे हैं कि एनजाइटी से निकलो। ये जो एनजाइटी आपको हो रही है, ये जो डिप्रेशन टाइप की जो चीज़ें आपके साथ चल रही हैं, जो आप समझ नहीं पा रहे हो चीज़ें कैसी होंगी, क्या होंगी, और आप इन चीज़ों में फंस गए हो, तो इन चीज़ों से बाहर निकलो। आपके पर्सन को क्लैरिटी मिलेगी और कहीं ना कहीं आपको अच्छे मेंटोर्स मिलेंगे 2023 में, जो आपको अच्छी राह दिखा सके, आपको एडवाइस दे सके, आपको गाइडेंस दे सके अच्छी। आपकी एक नई शुरुआत होगी, आपकी ग्रोथ में नई शुरुआत होगी और आपके पर्सन की भी ग्रोथ होगी यहाँ पर। ये म्यूचुअल कार्ड्स मैंने निकाले हैं, ठीक है। टाइम फॉर एक्शन, बिल्कुल आपको एक्शन लेना ही है, अपनी इस जर्नी में आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है बिल्कुल भी। और इस तरह की चीज़ें नहीं करनी है कि क्या है और ऐसे ही सोच सोच के ना दिमाग हमारा जब ये मैनिपुलेट करता है तो काफ़ी डिले करते हैं हम अपनी जर्नी को आगे बढ़ाने से, ठीक है। हम ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं हो पाती है, ठीक है। तो आपकी कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल ग्रोथ यहाँ पर दिख रही है, आपके पर्सन भी एक स्पिरिचुअल ग्रोथ करते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे इस नए साल में। The hierophant, Taurus, और time for healing, yes, guidance है। प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड, बिल्कुल एक यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल है एंड प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड। आपके पर्सन की लाइफ में भी ये प्रॉस्पेरिटी आ रही है और आपकी लाइफ में भी ये प्रॉस्पेरिटी आएगी, but a time for healing, आपको हीलिंग करनी है, आपको हील करना है अपने आप को, आप अपने चक्रास को हील करना है, बैलेंस करना है, अपनी एनर्जीज को बैलेंस करना है, ठीक है। तो ये जब चक्रास बैलेंस हो जाते हैं तो ग्रहों का क्या कुंडली वुंडली ये सब ट्विन फ्लेम में ये काम नहीं करती हैं। ग्रह जो होते हैं अपने आप सही हो जाते हैं। जब आप सारी चक्रास हील करते हैं तो ग्रहों को भी वो डिनोट करते हैं और ग्रह अपने आप ही सही होते चले जाते हैं, ठीक है। Conclusions are within reach, बिल्कुल जो भी कंक्लूजन्स हैं वो आप तक पहुंचेंगे। Nothing will come of this situation. अगर आप एंजाइटी में रहेंगे तो कुछ भी इस सिचुएशन में कुछ भी आपको अच्छा फल नहीं मिलेगा और आप लटके ही रह जाओगे। You are good enough. अगर आप अपने आप को अकेला समझते हैं और ये सोचते हैं कि मेरे साथ मैं मेरा क्या होगा, मेरा कोई साथ देने वाला नहीं है, मैं इस जर्नी में हूँ, मैं किसी को बता नहीं सकता सकती और क्या होगा, तो ऐसा नहीं है। आप बहुत पावरफुल हैं, आप सब कुछ कर सकते हो। Luck is on your side, क्योंकि अब 2023 में आपने जो भी काम, जो भी हार्ड वर्क किया है अपने ऊपर, अपने को हील किया है, अपनी सोच को चेंज किया है एक पॉजिटिव वे में, तो लक आपका साथ देगा और आप इन चीज़ों से आगे बढ़ोगे एंड आपके पर्सन और एंड आप दोनों ही सेफ रहेंगे, ठीक है। तो ये है जनवरी के महीने में जो इस नए साल की जो एनर्जी है आपके पर्सन की, आपके पर्सन और यूनिवर्स एंजल्स आपको क्या कहना चाहते हैं, आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए मैसेजेस। तो अभी के लिए गाइज इतना ही, समझिए इस चीज़ को जो मैंने बताया है। अभी के लिए इतना ही। अच्छा ओके, तो मैं भूल गई, सॉरी। आपके पर्सन की फीलिंग्स क्या हैं, ज़रा मैं इनसे भी लेती हूँ आज। ओके आगे माइकल, क्या फीलिंग्स हैं? सॉरी, इनर पीस में है आपके पर्सन, काफ़ी शांत हैं। यस, क्रिएटिविटी, अपनी चीज़ों पर, अपनी ग्रोथ में वो आगे बढ़ रहे हैं। डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन, कहीं ना कहीं कुछ लोग आपके पर्सन जो है परेशानी में है कुछ ना कुछ, तो आ, कुछ लोगों के जो पर्सन हैं वो थोड़ी सी प्रॉब्लम में है, बट वो कहीं ना कहीं अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते दिख रहे हैं। स्पिरिचुअल ग्रोथ कर रहे हैं, सरेंडर कर रखा है उन्होंने। द डिस्टॉर्टेड फेमिनाइन, बिल्कुल यहाँ पे एंजाइटी का कार्ड आया। दोनों ही अगर आप डिस्टॉर्टेड हैं तो आपके partner भी आपको मिरर करेंगे। तो आपको अपने अपनी हीलिंग करनी है। आपके पर्सन आपको अभी डिस्टॉर्टेड समझते हैं, आप में सुधार आ, आपको सुधार लाना है। क्या लाना है? द गार्डन, सेल्फ लव में आना है। कुछ लोग अपनी ग्रोथ करेंगे गाइज, और आपके पर्सन जानते हैं कि आप अपनी ग्रोथ में आगे बढ़ोगे। यही कहना चाहते हैं कि आपको अपनी लाइफ के सोल पर्पस की तरफ को आगे बढ़ना है, क्योंकि मुझे भी साथ में आना है, इसलिए आप जल्दी जल्दी अपने ऊपर काम करो और आगे बढ़ो मैच्योरिटी के साथ। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी आया एंड मैच्योरिटी के साथ, क्योंकि आपके पर्सन आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, एक मैच्योर लेवल पर बैलेंस होकर आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं। बट आपको रीपेरेंटिंग योरसेल्फ, आपको अपने ऊपर काम करना है। द सेक्रेट वुमेन, आपको इस डिविनिटी में आना है। एंड आपके पर्सन तो आपके पास आने ही वाले हैं, क्योंकि आपको अपनी वर्थ समझना है। आपके पर्सन भी आपको वर्दी समझते हैं। यस, ल्यूमिनोसिटी, बिल्कुल आपको अपनी एम्प्रेस समझते हैं, और वो बस आपको एक एजुकेट करना चाहते हैं कि आपको ये जो ल्यूमिनोसिटी की एनर्जी है वो कैसे, आप कैसे ल्यूमिनोसिटी की एनर्जी में आओगे, आप एक एम्प्रेस आप कैसे बनोगे। तो ओवरऑल ये एनर्जी है, ये मैसेजेस हैं। ये सोच रहे हैं कि अगर ऐसा हो जाए तो आप सोने पे सुहागा, आप ही के लिए सोच रहे हैं, आप ही के लिए वो अच्छा आ, अच्छी फीलिंग रख रहे हैं कि मेरा पर्सन ऐसा बन जाए। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखो, take care, bye, God bless you all. Once again happy new year to all of you guys. और अपने जीवन में आगे बढ़िए, स्टक मत होइए, खुश रहिए हमेशा। जय माता दी।